Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का ये सेशन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो या तो सैनिक स्कूल, RIMC या फिर RMS का एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं। आप सभी जानते हैं आपके जनरल नॉलेज के पार्ट में Current Affairs से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Current Affairs वो होता है जो देश और दुनिया में लगातार कुछ इवेंट्स हो रहे हैं, उनमें से बहुत सारे इंपॉर्टेंट इवेंट जिनके एग्जाम्स में आने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो यहाँ पे हम 16 से लेकर 31 ऑफ march 2023 के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs को कवर अप करेंगे। ऐसे ही रेगुलर सेशंस देखने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। सो, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूँगा, हमारी तरफ से RIMC, RMS, Sainik School, Navodaya जैसे एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए Online Classes प्रोवाइड की जाती हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़कर प्रिपेयर करना चाहते हैं live class के थ्रू, तो आप इस नंबर पे WhatsApp के थ्रू डिटेल्स ले सकते हैं। साथ ही साथ RIMC जून एंट्रेंस के लिए हमने एक स्पेशल कोर्स लॉन्च किया है जिसमें 600 प्लस इंपॉर्टेंट Current Affairs का आप एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट देंगे, आपको वीडियो सॉल्यूशंस मिलेगा और एग्जाम के वन मंथ पहले हम आपको प्रिंटेबल पीडीएफ भी अवेलेबल करवाएंगे लीनियर Current Affairs के, जिनके थ्रू आप इन्हें रिवाइज कर सकते हैं। तो अगर आप इस बैच में एनरोल होना चाहते हैं तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज का हमारा सबसे पहला न्यूज आता है कि यूनियन होम मिनिस्टर जो हैं अमित शाह जी, इन्होंने एक स्टैचू को अनवील किया है। ये जो स्टैचू है एक तो बासवन्ना की है और सेकंड स्टैचू जो है वो नदप्रभु कैम्पेगौड़ा की है। ये दोनों ही स्टैचू कहाँ पे है? बैंगलोर में है, जिन्हें इन्होंने इनॉग्रेट किया है। अब इन दो पर्सन्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए कि ये दो लोग कौन थे। तो देखिए, बासवन्ना जो है ये बसव के रूप में जाने जाते हैं। ट्वेल्थ सेंचुरी के लिंगायत समुदाय के एक सोशल रिफॉर्मर थे, जो कि वहां पे आप कह सकते हैं कि जो शिव को फॉलो करने वाले लोग हैं वो इन कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। वो एक स्मॉल विलेज में जिसका नाम था बसवन्ना बेगावड़ी, जो प्रेजेंट टाइम पे कर्नाटका में आता है, वहां उनका बर्थ हुआ था। Second important person Nadaprabhu Kempegowda, ये एक रूलर थे और इन्होंने बैंगलोर सिटी को स्टैब्लिश किया था, तो इस वजह से इनके स्टैचू को यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया। आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या-क्या पूछा जा सकता है कि बासवन्ना एंड नदप्रभु कैम्पेगौड़ा का स्टैचू कहाँ इनॉग्रेट किया गया, तो आपका आंसर हो जाएगा बैंगलोर। सेकंड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बासवन्ना किस कम्युनिटी से रिलेटेड थे, तो लिंगायत कम्युनिटी आपका आंसर हो जाएगा।
इसी टाइप से आपसे पूछा जा सकता है कि बैंगलोर के फाउंडर कौन थे, तो आपका आंसर हो जाएगा नदप्रभु कैम्पेगौड़ा। तो इस टाइप से जब आप पढ़ रहे हैं तो साथ में नोट करते जाएं कि ये ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और इन क्वेश्चंस का ये आंसर आपको देना है। तो जब आप इन आंसर्स को लर्न करेंगे तो डेफिनेटली आप एग्जाम्स में आंसर दे पाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक आता है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च के दिन Union Minister for Environment Forest and Climate Change Shri Bhupendra Yadav ji ने इनॉग्रेट किया अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट। अब इस अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट के थ्रू ये फाइव किलोमीटर का बफर एरिया बनाएंगे अरावली हिल्स में, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली में। क्या है ये न्यूज, आप ऐसे समझें। यहाँ अगर आप मैप में देखते हैं तो दिल्ली से लेकर हम लोग बॉटम साइड पे गुजरात पे आते हैं तो दिल्ली टू गुजरात के बीच में अरावली माउंटेन रेंज है। ये माउंटेन रेंज थार डेजर्ट को बाकी इंडिया में फैलने से रोकता है। सेकंड थिंग, इसी की वजह से जो बे ऑफ बंगाल से वेव्स आती हैं वो यहाँ पे रेन करती है और हिमालयन रीजन में भी जाकर वो रेन करती है। तो क्या किया जाए, इसके फाइव फाइव किलोमीटर में बोथ ऑफ द साइड बहुत सारा ट्री प्लांटेशन किया जाएगा और इस ट्री प्लांटेशन के थ्रू क्या हो जाएगा, हम लोग एनवायरनमेंट को और सस्टेन कर पाएंगे। तो क्वेश्चन बनता है अरावली ग्रीन वॉल प्रोजेक्ट को किसने स्टार्ट किया, तो भूपेंद्र यादव जी ने स्टार्ट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि कितने राज्य में, हाउ मेनी स्टेट्स जहां पे ये काम किया जाएगा, तो आंसर होगा फोर। ये फोर कौन कौन से हैं, Haryana, Rajasthan, Gujarat and Delhi. Recently twenty fifth of March के दिन ISRO and New Space India Limited इन दोनों ने मिलकर वन वेब इंडिया टू नाम का एक मिशन लॉन्च कर दिया। ये जो मिशन है ये आप सैटेलाइट का वो पार्ट यहाँ पे इमेज में देख पा रहे हैं जिसे लॉन्च किया गया है। इसके थ्रू टोटल 36 सैटेलाइट लॉन्च की गई हैं। ये सैटेलाइट लगभग 450 किलोमीटर के ऑर्बिट में लॉन्च की है। ये सब एक पर्टिकुलर डिग्री पे इंक्लाइंड है एंड इनको लॉन्च करने के लिए L V M three rocket का यूज किया गया है। इंपॉर्टेंट क्या है कि इस सैटेलाइट के थ्रू काम क्या किया जाएगा, तो देखो ये जो सैटेलाइट है ये हाई स्पीड का ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी यानी कि इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको अवेलेबल करवाएगा, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो बिजनेसेस हो या फिर वर्ल्ड के अदर कम्युनिकेशन सर्विसेज हो, उनको यहाँ पे इंटरनेट अवेलेबल करवाएगा। तो क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, वन वेब किससे रिलेटेड है, तो आपका आंसर होगा हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी से रिलेटेड। सेकंड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसको किस रॉकेट से लॉन्च किया, तो L V M three rocket से लॉन्च किया। ठीक है, ये दो चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी। थर्ड थिंग हो जाएगा कि इसे लॉन्च किसने किया, तो ISRO plus new space India limited, इन दोनों ने मिलके इसे लॉन्च किया है। थर्ड थिंग, आप सभी पहले पढ़ चुके हैं इसरो के बारे में, तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि इसरो का फुल फॉर्म क्या है। नेक्स्ट न्यूज में आता है नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो कि कहाँ पे इंडिया के करनाल में है। करनाल हरियाणा में पड़ता है इंडिया में। अब इन्होंने क्या किया, फर्स्ट क्लोन फीमेल काफ को यहाँ पे डेवलप किया जिनका नाम रखा है गंगा, और ये गिर ब्रीड की है। अब आप पहले कुछ चीजें समझें। नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट भारत का वो इंस्टीट्यूट है जो डेयरी फार्मिंग में, मतलब जो काव हैं, गोट हैं, बफेलोज हैं, उनके थ्रू मिल्क प्रोडक्शन को ज़्यादा बढ़ाने के लिए काम करता है कि कैसे हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन ले सकते हैं, काव वगैरह को अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं, इनको डिजीज वगैरह ना हो। कहाँ पे है ये? इंडिया में जो है हरियाणा के करनाल में है। इन्होंने क्या किया, एक जो वैरायटी है, अलग अलग वैरायटीज होती है इनमें, तो एक वैरायटी ब्रीड है जिसका नाम है गिर। गिर ब्रीड की जो काव होती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि उनसे मिल्क प्रोडक्शन अच्छा होता है, साथ ही साथ वो इजीली किसी भी इन्वायरमेंट में रह सकती है। तो इंडिया में आप कहीं भी इनको अच्छे से डेवलप कर सकते हो। तो किया क्या गया, इन्हीं से एक क्लोन डेवलप किया गया। क्लोन इज लाइक कि उसी की टू कॉपी, ठीक है, जेनेटिकली। अब कलर में आप बोल सकते हैं कि सर ये कलर में तो दोनों अलग ही दिखाई दे रही है, बट जेनेटिकली इनका जो डीएनए स्ट्रक्चर है ये पेरेंट के इक्विवेलेंट होता है। और जब आप क्लोन डेवलप करते हो तो उनसे जो है ना वो ऐसे ही ब्रीड डेवलप होते हैं जो उनके मदर में क्वालिटी थी, लाइक मिल्क प्रोडक्शन ये लोग सबसे अच्छा करने वाले हैं। तो आपको याद रखना है पहला तो डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, तो आपका आंसर होगा हरियाणा का करनाल। सेकंड क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फर्स्ट क्लोन किया गया है किस ब्रीड का, तो आंसर देंगे आप गिर। थर्ड क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है कि भैया उस ब्रीड का नाम क्या रखा गया है जिसको क्लोन बनाया गया है, तो नाम रखा गया है गंगा। यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, आप लोगों ने पढ़ा है सबसे पहले एक शीप का क्लोन किया गया था, इयान वुलमुट ने किया था, वो आप नीचे कमेंट करके बताओ कि उस शीप का नाम क्या रखा गया था, क्योंकि आप लोग स्कूल्स में बहुत ही आसानी से उसे पढ़ रहे हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे न्यूज आती है कि इंडिया और अफ्रीका के जो आर्मी के चीफ हैं, इन लोगों ने पुणे में एक मीटिंग कंडक्ट की थी। ये मीटिंग करने का जो मेन ऑब्जेक्टिव था कि भाई इन दोनों ही कंट्री के आर्मी मैन कैसे एक दूसरे को अच्छी ट्रेनिंग दे सकते हैं, कैसे ये लोग अच्छे से प्रॉपर फंक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई, इसके पहले एक डिफेंस एक्सरसाइज किया गया और डिफेंस एक्सरसाइज का नाम है अफिंडेक्स 2023। आपसे एग्जाम्स में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, देखो जब भी मैं डिफेंस रिलेटेड चीज बताऊंगा तो आपको ध्यान है सैनिक स्कूल डिफेंस से रिलेटेड है, rashtriya Military school डिफेंस से रिलेटेड है, RIMC डिफेंस से रिलेटेड है। इनके एग्जाम्स में डिफेंस रिलेटेड चीजें बहुत ज्यादा ही पूछी जाती है, तो पहले से आप प्रिपेयर्ड रहेंगे। अब डिफेंस रिलेटेड जब कभी भी किसी एक्सरसाइज के बारे में क्वेश्चन पूछेंगे तो क्वेश्चन ना दो तरीके से पूछा जाता है। पहला इनका पूछने का तरीका होता है कि कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया, दूसरा इनका क्वेश्चन होता है किन किन कंट्री के बीच में ऑर्गेनाइज किया गया। बस ये दो ही क्वेश्चन डिफेंस रिलेटेड एक्सरसाइज में आपसे पूछते हैं। तो आपको क्या याद रखना है, अफिंडेक्स नाम का एक्सरसाइज है, किस किस के बीच में हुआ, इंडिया एंड अफ्रीका के बीच में हुआ, कहाँ पे हुआ, पुणे में हुआ, दैट्स ऑल। इसके अलावा ज्यादा आपको इसमें रिसर्च नहीं करना है। नेक्स्ट इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, एक नई स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम रखा है new India literacy programme. New India literacy programme, जिसके थ्रू अडल्ट लिटरेसी को इंडिया में प्रमोट किया जाएगा। अब अडल्ट लिटरेसी का मतलब आप अपने आसपास में देखेंगे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो नॉन लिटरेट हैं, उन्हें लिखना पढ़ना नहीं आता, उनकी एज 15 इयर्स एंड अबव हो चुकी है। तो उन लोगों को भी क्या किया जाए, एम्पावर किया जाए, उन लोगों को भी एजुकेट किया जाए। इससे रिलेटेड यहाँ पे स्कीम चलाई गई न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम किससे रिलेटेड है, तो अडल्ट इलिटरेसी को खत्म करने से, उनको लिटरेट करने से रिलेटेड है। किस एज ग्रुप के लिए, तो भाई 15 इयर्स एंड अबव वाले एज ग्रुप के लिए रखा गया है। इंडिया की जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने प्रेस्टीजियस पद्म अवार्ड अभी राष्ट्रपति भवन में प्रेजेंट किए। आप सभी जानते हैं हमारे पास तीन पद्म अवार्ड दिए जाते हैं जो कि पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, आप नीचे कमेंट करके बताएं इन तीनों में से इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है। ठीक है, इन तीनों में से इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है, नीचे कमेंट करें। अगले सेशन में मैं आप सभी के कमेंट को इंक्लूड भी करूंगा और बताऊंगा कि आपके आंसर्स करेक्ट थे या नहीं। तो इन्होंने रिसेंटली पद्म अवार्ड्स दिए। कितने लोगों को ये अवार्ड दिया गया? 106 पर्सन्स को ये अवार्ड दिया गया। अब आपको पूरे 106 लोगों के नाम याद नहीं रखने, आपको बस इतना ही याद रखना होता है कि कौन ये अवार्ड देता है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अभी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी। सेकंड थिंग, कितने लोगों को दिया? तो 106 को दिया। इन 106 में थोड़ा सा बाइफर्केशन देख लेंगे, ठीक है। सिक्स अवार्ड्स जो थे वो दिए गए पद्म विभूषण को, ठीक है। पद्म विभूषण कितने लोगों को दिए गए? सिक्स पर्सन को दिए गए। नाइन अवार्ड्स जो थे वो पद्म भूषण को दिए गए, ठीक है। और रिमेनिंग जो अवार्ड थे 91, ये यहाँ पे किसको दिए गए? पद्मश्री को दिए गए। तो छह लोगों को पद्म विभूषण, नौ लोगों को पद्म भूषण और 91 परसेंट को पद्मश्री अवार्ड यहाँ पे दिया गया था। यूनाइटेड नेशन का 2023 का वाटर कॉन्फ्रेंस अभी 22 से लेकर 24 मार्च के बीच न्यूयॉर्क में ऑर्गेनाइज किया गया था। ये ऐसा फर्स्ट समिट था वाटर पे पिछले 50 सालों में। यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये पेरिस मोमेंट हो सकता है, जिसे कि होस्ट किया था तजिकिस्तान और नीदरलैंड ने। ये लोग इंश्योर करना चाहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर सिक्स को। अब इसे थोड़ा सा डिटेल्स में समझते हैं। देखिए, वाटर रिलेटेड एक मीटिंग की गई कि हम लोग वाटर को कैसे सस्टेन कर सकते हैं, बचा सकते हैं, लोगों तक पीने का पानी, वो भी शुद्ध पीने का पानी कैसे अवेलेबल करवा सकते हैं। तो एसडीजी क्या है भैया? देखो क्या हुआ, वर्ल्ड के सारे नेशंस ने मिलके एक गोल डिसाइड किया जिसको नाम दे दिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, शॉर्ट में हम बोलते हैं एसडीजी। टोटल 17 गोल्स हम लोगों ने लिए कि ये 17 काम हम वर्ल्ड के लिए करेंगे। कब तक पूरा करेंगे? तो 2030 तक इन कामों को पूरा किया जाएगा। ये हम लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे याद रखना है। तो इस मीटिंग को अभी किसने ऑर्गेनाइज करवाया? तजिकिस्तान और नीदरलैंड ने मिलकर इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करवाया था। कहां पे ऑर्गेनाइज करवाया? न्यूयॉर्क सिटी में। दो क्वेश्चन बनेंगे, ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ? न्यूयॉर्क में हुआ। किस किस ने ऑर्गेनाइज करवाया? तजिकिस्तान और नीदरलैंड ने ऑर्गेनाइज करवाया। ये दो क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। हाल ही में 23 मार्च को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भारत 6G विजन डॉक्यूमेंट, जो आप यहाँ पे इनके हाथ में देख पा रहे हैं, ये रिलीज किया है। इस डॉक्यूमेंट का क्या कहना है कि भाई इंडिया को ना 6G कम्युनिकेशन सर्विस 2030 के पहले पहले हम लोग अवेलेबल करवाएंगे। अब ये 6G सर्विसेज क्या है? अभी जो आप बहुत ज्यादा सुन रहे हैं वो 3G, 4G, 5G सुन रहे हैं और अब आ गया है 6G। देखो, इंटरनेट कनेक्शंस की जो स्पीड होती है उन्हें नाम दिया जाता है जनरेशन।
अभी हम लोग 3G को बहुत अच्छे से यूज में ले रहे हैं और 4G India में चल रहा है, ठीक है, जबकि इंडिया ने अभी कुछ सिलेक्टेड प्लेसेस पे 5G telecom services भी अवेलेबल करवा दी गई है। 5G telecom services की जो मैक्सिमम स्पीड है वो 1 GB पर सेकंड की स्पीड है, ठीक है। एक सेकंड में आप पूरी मूवी डाउनलोड कर सकते हो कि इसमें 5G के थ्रू। अब जब हम लोग यहाँ पे 6G को लॉन्च करने वाले हैं तो इसका मतलब होगा 1000, ठीक है, 1000 जीबी आप एक सेकंड में डाउनलोड कर सकते हो। तो इससे क्या होगा, इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छी मिलेगी और आप और हम जैसे Online Classes पढ़ रहे हैं तो आप लोग हमारे थ्रू जब Online Classes करते हैं तो आप इन्हीं सर्विसेज का यूज करते हैं। आप जो इंटरनेट यूज करते हैं वो 3G 4G में यूज कर रहे हैं, कुछ समय में आप 5G और 6G पे भी आ जाएंगे। इससे हमारा एक्सपीरियंस ऐसा रियल लाइफ हो जाएगा कि हम लोग आमने सामने ही तो बैठकर पढ़ रहे हैं। तो ये 6G services telecom में एक रेवोल्यूशन का काम करेगा। क्वेश्चन क्या बनता है, इंडिया में कब तक 6G आएगा? 2030 तक आएगा। डॉक्यूमेंट किसने लॉन्च किया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आबेल प्राइज। ये अर्जेंटीना के एक मैथमेटिशियन है, अर्जेंटीना के थे, अमेरिका शिफ्ट हो गए थे। ये एक मैथमेटिशियन है, नाम है लुइस कैफरली, इन्हें ये अवार्ड दिया गया। अब देखो, आपने बहुत सारे अवार्ड सुने होंगे, आपने एक सुना होगा नोबेल प्राइज, जो सबसे प्रेस्टीजियस अवार्ड में से माना जाता है। यहाँ पे क्या होता है, मैथमेटिक्स के लिए कोई नोबेल प्राइज नहीं है, तो जो आबेल प्राइज है उसी को, चूंकि मैथमेटिक्स में सबसे बड़ा प्राइज है, इसलिए इसे नोबेल प्राइज इन मैथमेटिक्स के इक्विवेलेंट माना जाता है। ये प्राइज नॉर्वे की एक अकेडमी ऑफ साइंस है जो यहाँ पे देती है। कहाँ पे देती है? नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो में देती है। तो ऐसे कोई भी पर्सन जो मैथमेटिक्स में शानदार काम करते हैं इन अ रिसर्च पर्पसेस, उन्हें ये अवार्ड दिया जाता है। तो इस साल का अवार्ड किसे दिया गया? लुइस कैफरली को दिया गया है। क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं? Question number 1, Abel prize किस फील्ड में दिया जाता है? आंसर होगा mathematics. Question number 2, Abel prize कौन देता है? तो नॉर्वे देता है। क्वेश्चन नंबर 3, इस साल का आबेल प्राइज किसको मिला? तो लुइस कैफरली। ये जितने क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं ना, ये आप लिखते जाएंगे अपनी अपनी कॉपी में, ताकि एग्जाम में आप आसानी से आंसर्स दे सकें।
नेक्स्ट, वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे 24 मार्च के दिन यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाता है। अब 24 मार्च के दिन जब हम लोग वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे मनाते हैं तो भाई क्या है ट्यूबरकुलोसिस, थोड़ा सा उसे भी समझते हैं। देखो यहाँ पे आप इमेज देख पा रहे हो, ये इमेज किसकी है? हमारे लंग्स की इमेज है। हमारे पास फेफड़े हैं जिनके थ्रू हम लोग सांस लेते हैं, लंग्स के थ्रू हम लोग सांस लेते हैं। तो सांस के थ्रू एक बैक्टीरिया आ जाता है आपके लंग्स में जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। आपको इतने डेप्थ में नहीं जाना है, बस सुन के थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। उससे क्या होता है, टीबी नाम की एक डिजीज हो जाती है। इससे इंसान प्रॉपरली सांस नहीं ले पाता, खांसता है, खांसने में खून भी आता है। ये एक डिजीज है जिसको बोला जाता है टीबी। अब इस डिजीज से बचने के लिए आपको पता होना चाहिए कि जब कभी भी आप खांसते या छींकते हैं तो अपने मुंह को कवर करना चाहिए, मुंह को ढकना चाहिए। ऐसा कोई भी पर्सन जिसे टीबी है उसके संपर्क से थोड़ा सा दूर रहें। जब आप उसके संपर्क में जाएं तो मास्क वगैरह यूज करें। ऐसा अवेयरनेस फैलाया जाता है इस दिन। इस दिन क्या हुआ था, रॉबर्ट कॉच नाम के पर्सन ने ट्यूबरक्लोसिस जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है उसे 1882 में डिस्कवर किया था। इस साल जब हम ट्यूबरक्लोसिस डे मना रहे हैं तो थीम क्या रखी गई, yes we can end TB, मतलब टीबी डिजीज खत्म हो सकता है, बस अवेयरनेस की रिक्वायरमेंट है, लोगों को पता होना चाहिए कि बचना कैसे है। नेक्स्ट थिंग, हम लोगों ने टारगेट लिया है। देखो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि पूरे वर्ल्ड में हमने टारगेट क्या लिया, 2030 का टारगेट लिया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल होगा। तो वर्ल्ड वाले ने तो टारगेट लिया है 2030, लेकिन इंडिया में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने और पहले टारगेट लिया है 2025 तक ही इंडिया से ट्यूबरक्लोसिस को खत्म कर देना है। तो क्या क्या याद रखेंगे, ट्यूबरक्लोसिस डे 24 मार्च, किसने बैक्टीरिया को डिस्कवर किया, रॉबर्ट कॉच। इंडिया कब तक ट्यूबरक्लोसिस खत्म करना चाहता है, 2025। वर्ल्ड कब तक खत्म करना चाहता है, 2030। इस साल का थीम क्या था, yes we can end TB. ये कुछ चार पांच क्वेश्चन इनमें से पूछे जा सकते हैं। अगली न्यूज आती है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, आप कितने खुश हैं। वो रिपोर्ट यूनाइटेड नेशन के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क ने अभी पब्लिश की है। ये रिपोर्ट यहाँ पे दिखाता है कि फिनलैंड जो है ना वर्ल्ड का सबसे हैप्पीएस्ट कंट्री है। लगभग लगभग पिछले छह सालों से फिनलैंड वर्ल्ड का सबसे हैप्पी कंट्री बना हुआ है। इंडिया की बात करें, पिछली बार इंडिया का 136 रैंक था, बाद में ये रैंक इंप्रूव होके कितना हो चुका है, 126 हो चुका है। तो अब इंडिया की रैंकिंग 126 है। यहाँ पे सबसे एंड में कौन है, सबसे अनहैप्पी कंट्री कौन है, तो अफगानिस्तान वर्ल्ड का सबसे अनहैप्पी कंट्री है।
याद क्या क्या रखना है? हैप्पीनेस रिपोर्ट में वर्ल्ड में सबसे हैप्पी कौन? नंबर वन फिनलैंड। इंडिया पहले 136 था, अब 126 है। सबसे अनहैप्पी कौन है? अफगानिस्तान। बस इतनी इतनी सी बातें हैं, आप लोग आसानी से याद रखेंगे and I am sure exam में आप आसानी से आंसर भी करेंगे। 24 मार्च के दिन असम राइफल्स का 188th राइजिंग डे शिलोंग में सेलिब्रेट किया गया। आप सभी जानते हैं डिफेंस में अपने पास अलग अलग कैटेगरी में फोर्सेस हैं, तो असम राइफल्स एक सौ अट्ठासीवां साल सेलिब्रेट कर रहा है। कब बना था असम राइफल? 24 ऑफ मार्च के दिन बना था। क्या करता है असम राइफल? ये पार्लियामेंट्री फोर्स है जो बॉर्डर की सिक्योरिटी करता है, साथ ही साथ काउंटर इंसर्जेंसी, मतलब हमारी बाउंड्री में अगर कोई घुस जाए तो उसे मारना और भगाने का भी काम करता है। लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखता है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, जो अरुणाचल प्रदेश वगैरह है, मेघालय, मिजोरम, उनमें लॉ ऑर्डर बनाने के लिए काम करता है। और इंडिया एंड म्यांमार के बीच में जो बॉर्डर है ना, वहां पे ये काम करते हैं। तो क्या याद रखना है? 24 मार्च असम राइफल का राइजिंग डे है। इस साल 188th राइजिंग डे शिलोंग में मनाया गया। असम राइफल क्या करता है? तो इंडिया एंड म्यांमार की बॉर्डर को सिक्योर करने का काम करता है। ये कब स्टैब्लिश हुआ था? 1835 में। नाम क्या था? कैचर लेवी। उस टाइम पे कैचर लेवी के रूप में इन्हें स्टैब्लिश किया गया था। इंडियन नेवी ने रॉयल नेवी के साथ मिलकर एक बाइलेटरल मरीन एक्सरसाइज किया। मरीन एक्सरसाइज का मतलब है डिफेंस रिलेटेड एक्सरसाइज। तो ये एक्सरसाइज नेवीज जब करती हैं तो उन्हें मरीन एक्सरसाइज कहते हैं। कहाँ पे किया गया, क्या नाम रखा गया? कोंकण कोस्ट में किया गया, अरेबियन सी पे। नाम रखा है कोंकण 2023। कब हुआ? 20 से 22 मार्च तक हुआ। अब क्वेश्चन क्या क्या बनेगा? एक्सरसाइज कोंकण किससे रिलेटेड है? नेवी से। कौन कौन सी navy? India and royal navy. ठीक है, कहाँ पे हुआ? कोंकण में ही हुआ, अरेबियन सी के पास। बस इससे ज्यादा डिफेंस एक्सरसाइज में क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। हाल ही में youth affairs and sports minister Anurag Singh Thakur ji ने thirteenth IBA women's world boxing championship को न्यू दिल्ली में स्टार्ट कर दिया। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप किनका? वुमेन्स का। कहां पे ऑर्गेनाइज हो रहा है? न्यू दिल्ली में। बस इतना सा क्वेश्चन है। Fifth world air quality report issue किया आईक्यू एयर नाम की कंपनी ने, और इन्होंने कहा इंडिया ना अभी भी बहुत प्रॉब्लम फेस कर रहा है पॉल्यूशन कम करने में।
अगर बात करें दिल्ली की तो फोर्थ नंबर पे आता है वर्ल्ड के पॉल्यूटेड सिटी में। और अगर बात करें मेट्रोपॉलिटन में, कैपिटल रीजन में, तो वर्ल्ड का सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कैपिटल है। अगर हम लोग बात करते हैं कैपिटल वाइज कि कंट्रीज के जो कैपिटल है सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड, सबसे ज्यादा प्रदूषण का है, तो दिल्ली नंबर वन पे आता है पूरे वर्ल्ड में। अगर बात करते हैं एज अ सिटी तो हम लोग फोर्थ नंबर पे आते हैं। सोच सकते हो कितना ज्यादा पॉल्यूशन है यहाँ पे। भिवंडी राजस्थान का यहाँ पे मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी रहा। इंडिया पॉल्यूशन की लिस्ट में वर्ल्ड में तीसरे रैंक पे आता है। क्या कर सकते हैं पॉल्यूशन कम करने के लिए? व्हीकल एमिशन कम कर सकते हैं, कचरा नहीं जलाएं, ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं। इसरो, जिसका फुल फॉर्म आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में कर ही दिया होगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने युवा विज्ञान कार्यक्रम युविका नाम से एक प्रोग्राम स्टार्ट किया, जिसके थ्रू जो स्टूडेंट्स हैं उनको साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स में डेवलप किया जाएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन मार्च ट्वेंटियथ को स्टार्ट हुआ, थर्ड ऑफ अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन चला, जिसमें बच्चों ने पार्टिसिपेट लिया। रजिस्ट्रेशन के लिए कोई फीस नहीं था। नाइन्थ क्लास के बच्चे और उसके इक्विवेलेंट बच्चे इसमें पार्टिसिपेट ले सकते थे। जो भी बच्चे इस एग्जाम को क्रैक करके सामने आएंगे उनको इसरो की तरफ से लगभग लगभग 15 डेज का एक रेजिडेंशियल प्रोग्राम मिलेगा, जहां पे उन बच्चों को इसरो अपने आसपास के जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं वहां पे ट्रेनिंग अवेलेबल करवाएगी, रॉकेट कैसे काम करता है और वो सारी चीजें दिखाएगी, ताकि इन बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप हो और आगे बढ़ के वो लोग साइंटिस्ट बनने के लिए मेहनत करें। द फैक्ट इज कि आपको पढ़ना तो पड़ेगा, तो आपका मोटिवेशन बढ़ाने के लिए ये कार्यक्रम किया गया। याद रखेंगे यूविका प्रोग्राम किससे रिलेटेड है? Science, technology, engineering and mathematics में डेवलपमेंट के लिए। किसने लॉन्च किया? तो इसरो ने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया। Union Ministry of Statistics and Programme Implementation ने Women and Men in India 2022 report जारी किया। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इंडिया का सेक्स रेशो एक्सपेक्ट कर रहा है 2011 में जो 943 था, ये 2036 तक बढ़कर 952 हो जाएगा। सबसे पहला वर्ड जो आपको समझना है, सेक्स रेशो क्या है। तो 1000 अगर मेल्स की पॉपुलेशन है तो इनके कंपैरिजन में फीमेल्स की पॉपुलेशन कितनी है उसे बोला जाता है सेक्स रेशो। तो इंडिया में 2011 में 1000 मेल्स के कंपैरिजन में 943 फीमेल्स अवेलेबल थी, जबकि 2036 तक 952 फीमेल्स यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पीएम मित्र पार्क खोलने की बात की है। ये पीएम मित्र पार्क तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, टोटल सात जगहों पे खोले जाएंगे। क्या है ये पार्क? तो भैया पार्क वो नहीं है जो आप समझ रहे हैं कि गार्डन में आप घूमने जाते हैं। ये इस टाइप के पार्क्स होंगे जहां पे आपको मैन्युफैक्चरिंग, कपड़े की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी और इसके थ्रू वुमेन एम्पावरमेंट भी होगा, इन्हें काम भी मिलेगा, अपना लिवलीहुड भी अर्न कर पाएंगे। तो पीएम मित्र पार्क कहाँ कहाँ पे खोले जा रहे हैं, ये सेवन प्लेसेस के नेम। सेकंड थिंग, कितने खोले जा रहे हैं, तो सेवन खोले जा रहे हैं। थर्ड थिंग किससे रिलेटेड है, टेक्सटाइल यानी कि कपड़ों से रिलेटेड है। 18 मार्च के दिन प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ग्लोबल मिलेट श्री अन्न कॉन्फ्रेंस को न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया। आप लोग जानते हैं कि हम लोग इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट 2023 को सेलिब्रेट कर रहे हैं और इसका प्रपोजल भी इंडिया ने ही दिया था। इस पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा भाई, पहला तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट कब मनाते हैं, तो 2023। दूसरा यहाँ पे हो जाएगा कि इसका इनॉग्रेशन सेरेमनी कहाँ पे हुई थी, तो रोम में ऑर्गेनाइज की गई थी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर पे। किसके बोलने पे मनाया जा रहा है, इंडिया के बोलने पे मनाया जा रहा है। और इसका कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुआ, इंडिया में न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया। मिलेट मोटे अनाज होते हैं लाइक बाजरा, ज्वार, मक्का etcetera. Indian navy, royal Saudi navy Mumbai में मिले और आगे ये लोग एक डिफेंस एक्सरसाइज करने वाले हैं जिसका नाम है अल मोहेद अल हिंदी 2023। तो अल मोहेद अल हिंदी 2023 के नाम से एक डिफेंस एक्सरसाइज किया जाएगा फ्यूचर के अंदर। कब? मई 2023 में जुबैल नाम का प्लेस सऊदी अरब में। उसकी पहले से प्रिपरेशन के लिए इन दोनों की नेवी ने यहाँ पे मीटिंग ऑर्गेनाइज की है। शक्तिकांत दास जो कि इंडिया में RBI reserve bank of India के गवर्नर हैं, इन्हें world wide governor of the year 2023 का अवार्ड दिया गया है। ठीक है, अपने आप में एक गर्व की बात है कि इंडियन पर्सन को वर्ल्ड वाइड अवार्ड दिया जा रहा है। तो याद रखेंगे शक्तिकांत दास गवर्नर हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया हो। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट एंड क्वेरीज को यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा।
अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं, नंबर आपके सामने है, WhatsApp के थ्रू इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इन्हें लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी नॉलेज अवेलेबल हो सके। और ऐसे ही रेगुलर सेशंस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ सके। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।